दोस्तो हर महीने मार्केट में बजट प्राइस से लेकर फ्लैक्शिप लेवल के स्मार्टफोन लाँच किये जाते हैं और आपको मैं हर महीने अपकॉमिंग फोन्स के बारे में जानकारी देता हूँ तो दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को अगस्ट के महीने में लाँच होने वाले 10 ऐसे ही स्मार्टफोन के बारे में बताऊंगा जो कि ग्लोबली और इंडिया में लाँच के जाएंगे तो दोस्तो इस वीडियो को आप लोग जो है लाइक और शेयर करने के साथ आप हमारी चैनल EDTEC को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं तो दोस्तो वीडियो को आप लोग जो है एंड तक देखते रहेगा तो चलिए दोस्तों वीडियो को बिना किसी देरी करते वेश शुरू करते है शाओमी की सब्रेंड कमपनी ब्लैक शाक की तरफ से सेकेंड जेनरेशन गेमिंग फोन ब्लैक शाक 2 प्रो को 30 जुलाई को चाइना में लॉंच किया जाएगा जिसमें आपको डिजाइन ब्लैक शाक 2 फोन की तरफ ही मिलने वाला है हो सकता है आपको इसमें न्यू कस्टमाइजेबल लेडी बार्स मिलेंगे इस अपडेटेट फोन में आपको जो है स्नाप ड्रेगन 855 प्लस वाला प्रोसेसर दिया जाएगा जो कि 12GB RAM के साथ आ सकता है तो दोस्तों देखते है इस फोन में जो है Xiaomi की कमपनी क्या स्पैसिफिकेशन और किस प्राइज रेंज में प्रोवाइड करती है वीवो की तरफ से न्यू फोन वीवो Z5 को 31 जुलाई को चाइना में लॉंच किया जाएगा जो कि हो सकता है अगस्ट के महिने में इंडिया में लॉंच किया जाए वीवो Z5 स्मार्टफोन के ज़्यादा तर स्पैसिफिकेशन टीना वेबसाइट पे लिस्टेट किये जा चुके है जिसके इस आप से बता हूँ तो फोन में आपको 6.3 इंच का फोन में आपको 22.5 वाट का फास चार्जर की टेकनोलोजी भी मिलेगी Huawei Y9 Prime स्मार्टफोन एक अगस्ट को इंडिया में लॉंच किया जाएगा जो कि Amazon इंडिया पे मिलेगा Huawei Y9 Prime में आपको जो है प्रीमियम डिजाइन के साथ 6.5 इंच का Full HD Plus Bezel-less डिस्प्ले मिलेगा जिसमें आपको Octa-Code Snapdragon का 710 का प्रोसेसर दिया जाएगा Triple Rare क्यामरे के सेट अप के साथ फोन में आपको 16 Megapixel का पॉप अप स्टाइल में फ्रंड क्यामरे दिया जाएगा दोस्तो हुआवे Y9 Prime स्मार्टफोन का जो डायरेक्ली कॉम्पिटिशन Realme X Oppo K3 जैसे स्मार्टफोन से होने वाला है तो हो सकता है इस फोन को जो है अंडर 18,000 रुपिस में लांच किया जाए वीवो की तरफ से निव फोन वीवो S1 को 7 अगस्ट को इंडिया में लांच किया जाएगा जो की अल्डेडी इंडोनेशिया में लांच हो चुका है स्पैसिफिकेशन की बात करूँ तो वीवो S1 में आपको 6.3 इंच का Full HD Plus Super AMOLED डिस्पले मिलेगा Octa Core का Mediatek Helio P65 का प्रोशेसर दिया जाएगा ट्रिपल रेर क्यामरे का सेटप मिलेगा 32 मेगा पिक्सल का फ्रंड क्यामरा तो 4,500 मेंच की बड़ी बैटरी दी जाएगी दोस्तो वीवो S1 फोन का जो प्राइज है इंडिया में अंडर 15,000 रुपीज हो सकता है नूबिया की तरफ से न्यू फ्लैक्षिफ फोन नूबिया Z20 को 8 अगस्ट को चाइना में लॉंच किया जाएगा दोस्तो नूबिया Z20 फोन में जो है कुछ लीक स्पैसिफिकेशन चाइनिस वेबसेट से पता चले है जिसके इस आपको बता हूँ तो इस फोन में आपको Snapdragon 855 या फिर Snapdragon 855 प्लस वाला चिपसेट मिलेगा जिसमें आपको flagship लेवल का क्यामरा सेटप दिया जाएगा दोस्तो Honor 9X और 9X प्रो जो है कुछ दिन पहले चाइना में लॉंच हुए थे ये फोन ग्लोबली और इंडिया में जो है अगस्ट के मैने में लॉंच किये जाएंगे Honor 9X और 9X प्रो में आपको सिर्फ रेर कैमरा को छोड़ दिया जाए तो बाकि सभी स्पेसिफिकेशन सिमिलर मिलते है जिसमें आपको फुली बेजलेस डिस्प्ले के साथ पॉप अप फ्रेंड कैमरा, 4000 इमेज की बड़ी बैटरी और पाउरफुल कीरिन 810 का प्रोसेसर मिलता है ये फोन अंडर 20,000 रुपिस में लॉंच किया जा सकता है दोस्तो शाओमी Mi A3 फोन यूरोपियन मार्केट में लॉंच हो चुका है जो कि चाइना में लॉंच हुए Mi CC9E का ही वेरियंट है जिसमें आपको AMOLED नॉच डिस्प्ले, 48 मेगापिक्सल के साथ ट्रिपल रेयर कैमरा सेट अप, 32 मेगापिक्सल का फ्रेंड कैमरा 4000 इमेज की बैटरी और Snapdragon 665 का प्रोसेसर मिलता है लेकिन मुझे लगता है कि ये फोन इंडिया में Mi A3 Lite के नाम पे लॉंच किया जाएगा तो हो सकता है Mi A3 में आपको Snapdragon 712 या फिर 710 वाला प्रोसेसर देखने मिले ये दोनों फोन जो हैं इंडिया में अगस्त के महिने में लॉंच किये जा सकते हैं दोस्तो आसूस की तरफ से चाइना में जुलाई के महिने में आसूस रोग फोन 2 को लॉंच किया गया था जिसमें 10 सेंट वेरियंट का जो प्राइज है वो सिर्फ 35,000 रुपे रखा गया था तो ये गेमिंग सेंट्रिक फोन है जिसमें आपको स्नापड्रेगन 855 प्लस वाला चिपसेट दिया गया है 6000 एमेज की बड़ी बैटरी के साथ आपको इसमें 6.59 इंच का एमोलेट 120 हर्ट्स वाला डिस्पले मिलता है तो दोस्तो आसूस रोग फोन 2 को जो है मिड अगस्ट में ग्लोबली और इंडिया में लांच किया जा सकता है नोकिया की तरफ से नया फोन Nokia 8.2 को जल दिलांच किया जा सकता है जिसमें बताय जा रहा है कि फोन में आपको पॉप अप स्टाइल में 32 मेगा पिक्सल का फ्रेंट क्यामरा मिलेगा तो दोस्तो इस phone में आपको fully bezel-less display दिया जाएगा तो देखते हैं Nokia की तरफ से ये phone कब और किस price range में launch किया जाता है दोस्तो Samsung India की तरफ से नया budget centric phone Samsung Galaxy A10s को अगस्ट के first week में launch किया जाएगा जो की Galaxy A10 के price range में launch हो सकता है इस phone में आपको 6.2 inch का HD Plus bezel-less notch display मिलेगा Exynos के processor के साथ 4000 mh की बड़ी battery दी जाएगी तो दोस्तो इन सभी phone के अलावा जो है Samsung की तरफ से नया flagship killer phone Samsung Galaxy Note 10 को साथ अगस्ट को launch किया जाएगा और Realme की तरफ से नया selfie centric phone Realme U2 को भी जो है अगस्ट के महिने में launch किया जा सकता है तो दोस्तो इन सभी phone में से आप जो है किस smartphone का बेसबरी से इंतजार कर रहे है आपकी राय आप मुझे comment box में जरूर बताएगा तो दोस्तो आज का informational वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को like, share, comment करना ना बुले और ऐसे ही वीडियो के लिए आप हमारे चैनल AD Tech को subscribe भी कर जबते है Thank you for watching friends मिलते हैं अगले ऐसे interesting वीडियो के साथ तब तक के लिए take care and bye bye friends